मुलेटिन मा आजे सउथी पहला समाचार आस्ट्रेलियाना ज्यान न्यू साउथ वेल्स मा शुक्र बार्ती एटले के आवती काल थी कटो कटी लागू कराश आनिलने एटले लेवायो कारण के ही आस्ट्रेलिया मा फाटी निकलेला दावानल थी अनेक लोको तेमनो विस्तार ताकी दे छोड़वा मजबूर छे अधुरामा पुरू आगामी समयमा तापमान वधवानी आने जडब थी पवन फूंकावानी पन भीती छे आने तेथी आजे परिस्थिती छे ते वधारेवन सिश्रके छे छे एक सप्टेमबर महिना थी भड़की उठेलो दावानल चालो सप्ता हे विक्टोरिया आने न्यू साउथ वेल्स वच्चे पन फैलाई गयो छे तो आप परिस्थीती ने पगले कुल अढ़ार लोकोन अम्रुत्यू थाई गया चे बारसो थी वधू जे मकानों चे ते बरबाद थाई गया चे अने 70 लोको लापता चे न्यू साउथ वेल्स मा वीजपूर्वठो खोवाई गयो चे अने कहवाई चे के अहीं थी लोको मोटी मात्रा मास थडांतर करी रहा चे आटली हदे विस्थाप नहीं थी क्या रही नथी थाई वाहनों नी लांबी कतारों जो इश्रकाय चे जे तमाम सीडनी अने कैनबरा तरफ जई रहा चे आग थी बचवा माटे विक्टोरिया ना माला कुट्टा माथी हजारों लोको होडी मा बैसी ने दरिया मा जता रहा दरिया मा फसायला लोकों ने बचावा माटे नवकादर्नू जहाज तैनाद करवू पड़ियो हतु सांबर ये माला कुट्टा ना स्थानिक ब्रेंडन नूश्रूं कहवू छे माला कुट्टा विस्तार ये विक्टोरिया नो वहू सांत अने अलग थलग विस्तार छे जे आग्मी चपेट मावी के हो छे अमारा अंदा जा प्रमाणे लगबक सो जितला गरू नास पामिया छे एवी जग्या जे मातर हजार नी संख्या मा लोको वस्से छे अहीनी खास बात एच छे के नातालना समय अहीं 10 हजार लोको नेशनल पार्क मा रजाओ गालवा आवे छे अने आँ शेहर आ प्रकार्ना संकत्मों सामनों करवा शक्सम न थी जेथी सरकारे अहीं नवकादर नू एक जहाज मुख्यू छे तमें अहीं मारी पाच़र तेने जोई शको छो अने जे लोको आ जग्या छोड़ी जवा मांगता होई तो आ दावानल केटलो भीशन छे तेने आप आ जे नक्षो छे तेना थकी समझी शको छो आप समझी शको छो के आस्ट्रेलिया थी 2000 किलोमीटर दूर आवेल न्यूजिलेंड मा पन आ दावानलना धुमाडानी असर जोवा मड़ी रही छे न्यूजिलेंड नवादलो हवे राता रंगना थाई गया छे हवे आ दावानलने काबुमा करवानो पड़कार मात्रो आस्ट्रेलिया सामें छेऊ न थी पहला अमेरिका, ब्राजिल, रशिया अने इंडोनेशिया पन आ दावानलने काबु करवा मा निश्पल रहा छे जो ये आ जंगे नो आखास एहवाल आकाश मा उंचे सुधी भड़के लिया आग नो धुमाडो आस्ट्रेलियाना विक्टोरिया राजिना बाखंथी निकलेला अधुमाडा 450 किलोमेटर दूर देशनी रादधानी कैनबेरा सुधी पहुचिया छे जेना लिदे गुरुवारे कैनबेरानी हवानी गुनवत्ता दुनियामा सवती खराब आकवामा आवी हती पन अस्ट्रेलियानी चिंता हवानी गुनवत्ता न थी पन सप्टेम्बर सी जंगलों मा लागेली आग अने तेना कारणे लोकों, जंगलों अने जंगल मा रहता प्राणियों नो जीव बचावानी छे आग बदूज चौपट करीदे तेवी छे आस्ट्रेलियाना वड़ा प्रदान स्कॉट मोरीस ने जनावियू छे के तेमनी प्रात्मिकता लोकों ने सुरक्षित स्थडों पर खसेडी आ आग ने काबू मा लेवानी छे जंगल नियाग, अमेरिकाना कैलिफोनिया, ब्राजिलना वर्शावन विस्तार, रश्याना साइबेरिया अने इंडोनेशिया माटे पण माथानों दुखाओ साबित थाई चुकी छे पण हाल आस्ट्रेलिया मा स्थिती वधारे भई जनक छे जुलाई छी अत्यार सुधी मात्र न्यू साउथ वेल्स मा लगबग 14 लाग हेक्टर क्षित्र बड़ीने खाग थाई गयो छे वर्श बेहज़ार अधार मा अमेरिकाना कैलिफोनिया मा लागे ली आग मा अधार लाग हेक्टर क्षित्र प्रभावित थाई हो हतो वर्ष बहजार उग्णिस मा वर्षावन मा लागेली आग मा नव लाग हेक्टर विस्तार आग नी चपेट मा आवी गयो होतो आस्ट्रेलियाना नेशनल सेंटर फोर रिसर्च इन बुश फायर ना को डिरेक्टर टॉक्टर पाल रिड ना कहवा प्रमाने आस्ट्रेलियामा वार्षिक आग लागवानी लगबग 62,000 घटनाओ सामे आवे छे जेमासी 13 टका हाथे करीने आग लगारवामा आवे छे अने 36 टका केसमा कही शकाई नहीं कि आग लागवानू कारण शूं छे परंतुआना थी थनारू नुक्सान दुन्यानी सामे छे आज विशे हमें वदू बात करी लंडन स्थिद बीबीसी पर्यावरान संवादाता नवीन सी खड़का साथे या मैं तेमने पूछी हूँ कि आउस्ट्रेलियानी आप भयंकर आग ने जड़वायों परिवर्तन साथे केटलों संबनते हैं आप इतिहास देखे तो जो आग लगती है वहां जंगल में बुश कहते हैं वो जाड़ी तो मतलब सडियों से वो तो कहते हैं जब से समय की शुरुआत हुई तभी से यह हो रहा है लेकिन बात यह है कि जिस गती और जिस हिसाब से जो इंटेंसिटी कहते हैं जितनी ज्यादा और जिस तरह से फैल रहा है वो जो है उसका जो है जलवाईव परिवर्थन से तालुक है वैगेनिकों का ये कहना है ये वो ये कहते हैं कि जो तापकर में विद्धी है खुद आस्टलिया में ये दिख रहा है जहां मतलब आस्टलिया में आप देख रहे हैं कि 50 डिगरी तक पहुंच रहा है तो उसकी व विर्तन से इसका सिधा तालुक है बेगेनिकों का ये कहना है इंडोनेशियानी राजदानी जाकारतामा आवेला पूर्मा ओछा मा ओछा 21 लोको ना मौत ना अहवाल छे आवखतनो वर्साद नहीं छेल्ला बैदाइकामा सौथी भारे छे ओछामा ओछा 30,000 लोको आश्राइ स्थानों मा स्थलांतरी थाया छे जाकारताय वर्साद मा पूर्णो सामनो अगाव पन करयो छे पन आवखते स्थीती वधार्य बनसी छे चीन ना शिन जियांग प्रांत ना आद रश्यो छे जियां घोडाओ बरफ मा दोड लगाव रहा छे जोके आ घोडाओ जंगली नथी तेमने कसरत माटे मुगत कराया हता आने जारे ते ओ बरफ मा दोडे हता त्यारे आवा द रश्यो जूवा मले हता बीबीसी समाजार मा समय विराम नो आगल जोईशूँ जनरल बाजवाना कारेकाल ने वधार भा अंगे ना बिल पर आती काले पाकिस्तानी संसद मा रजू थशे बिल तुर्कीनी संसद मा लीबिया मा सेना मोकल भीके नहीं ते अंगे थशे मत दान रुकाई ये विराम मांटे मुलिया थोड़ी जवार मां विराम बाद आपनो स्वागत बीबीसी समाचार मां हूँचू कल्पना शा अने हवे बात करेशूँ पाकिस्तान मां चाली रहेली बाजवानी बबालनी तो पाकिस्तान नी जे इमरान खान सरकार छे सैन्य प्रमुक जनरल कमर जावेद बाजवाना कारेकाल ने वधारवा माटे तेमना कारेकाल ने छो महीना सुधी मर्यादितकरी ने सरकार ने चेतवनी आपी के ते आर्मी एक्ट मां स्रंशोधन करे नही तर आर्मी चीफ ना अन्य नाम पर विचार करे हवे मीडिया रिपोर्ट्स प्रमाने आर्मी एक्ट मां स्रंशोधन ने बिल स्वरूपे संसदमा मंजूरी मले तेमाटे नव सत्र बोलावामा आविव छे मनाये चे के आ बिल आवतिकाले संसदमा रजुकराश अमाम लेहवे पाकिस्तान मां सवालों पुछाई रहा चे के इमरान खान नी एवी कई मजबूरी चे के जनरल बाजवानों कारेकाल त्रोंड वर्ष वदारवानी फरज पड़ी निश्ना तो देनी पाचल कोल चार कारणों माने चे पहलू ए भारत साथेनों संगर्ष पुल्वा मा बालाकोट अने जम्मू काश्मीर मा कलम 303 ने निश्प्रभावी करया पची पाकिस्तान अने भारत वच्चे तनाव चरम सीमा पर चे त्यारे आवासंजगों मा इमरान खान कोई रिस्क लेवा नथी मागता बीजू कारण जनरल बाजवानों अनुभव। कमर बाजवा काश्मीर मामलाना जानकार मनाए छे त्रीजु कारण इमरान सेना साथेनों संगर्ष तालवा मा गये छे ते पाकिस्तान मा सेना दवारा तक्टा पलटनी नवाई न थी पाकिस्तान ना उद्बवती लईने अत्यार सुधी लगबग 18 समय सुधी सेना एज राज करियो छे तेथी इम्रान सेना साथे ना कोई पन प्रकार नो संगर टालवा मागे छे चोथु कारण इरान औने अफगानिस्तान साथे नो जे व्यभार छेते इरान औने पश्ची मी देशों वच्चे नो तणाव वद्यों छेते उपरांत अफगानिस्तान मा पन तालिबान औने अमेरिका वच्चे नी शांती प्रक्रिया मा इम्रान जनरल बाजवाना अनुभावनों उप्योग करवा मागे छे चोके आब दावच्चे पाकिस्तान नी विपक्षी पार्टी हो तो इम्रान सरकर ने आर्मी नी कट पूतली सरकार गणेश तो बाजवानी आज बबाल पर वदू महीतियापी बीबीसी समवाद दाता शुमाईला जाफरी है पाकिसान की कैबनेट ने कल 1952 के आर्मी आक्ट में अमेंडमेंट की मन्सूरी दी है जिसके जरीए प्राइम मिनिस्टर के पास ये पावर आ जाएंगे कि वो चीफ आफ आर्मी स्टाफ को तीन साल की एक्सेंशन दे सकेंगे लेकिन इसमें एक ड्रमाटिक ट्विस्ट उसक्त आया कि जब 28 नवेंबर को करंट आर्मी चीफ कमर जावीद बाजवा रेटायर होने वाले थे कि रेटायरमेंट से तकरीबन दो-तीन रोज पहले इस नोटिफिकेशन को पाकिस्तान के सुप्रीम कोट में चैलेंज कर दिया गया पाकिस्तान की जो सुप्रीम कोट है उसने टेक अप किया इस पेटिशन को और फिर दो-तीन दिन तक इस बहुत बहुत मुभायसा होता रह और फिर हकीकत ये सामने आई कि पाकिस्तान में कोई ऐसे कानून ही मौजूद नहीं है जो के वाज़े तोर पे जो के पाकिस्तान में चीफ आर्मी स्टाफ की एक्स्टेंशन से रिलेट हो और कोट ने बिलकुल चंद घंटे पहले जबके बाजवा साब की रेटार्मेंट बिलकुल करेंबा चुकी थी उनको प्रो विजनल रिलीफ दिया है और जै महीने के लिए हुनको एक्स्टेंशन दी के कंडिशनल थी और गर्मेंट को यह कहा कि उनको पर प्रपर लेजेसलेशन करे हर् Oğlumं और साथ ही साथ में ये वी कहा कि अगरler मुए सो फ्रेशन नहीं कर ले जाए जा रहा है, कल से इस पर भहस चीरू हो जाएगी, लेकिन अब तवक्कों यह की जा रही है, चुकि इसके अंदर जो इतराज रहा था, वो इस पर नहीं था कि परपस या मकसद क्या है, कि उन एक्स्टेंशन दी जाए या ना दी जाए, लेकिन अब तवक्कों यही की जारी है, जो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज है, वो देखेंगी कि यह स्ट्राटीजी का मैटर है, और फिर अब वो इस पर क्या स्ट्राटीजी बनाती है, लेकिन अभी तक एक्स्टेक्टेशन यही है, कि शायद सारी पॉलिटिकल पार्टीज इस पर गवर्मेंट से कॉपरेट करेंगी। विद्रोही नेता खलीफा हफ्तार लिब्यानी संयुक्त राष्ट समर्थित सरकार सामें मोर्चो मांडी बैठा छे, तेमने हवे त्रिपोली के जे लिब्यानी राजदानी छे, तेनो कब जो करवा तेना पर छापो मारेओ छे, छेले एपरिल थी चाली रहला आयुद मां जो के तेमने सफ़रता मड़ी न थी, आलडाईना अंतराष्टे कारणों पन छे, अने तेनी अलग-अलग राजनी ती पन, इजिप्ट, संयुक्त आरब अमीराथ अने साउधी अरेबिया जनल हफ्तार ने टेको आपे छे, जो के तूर्की नी सेना सक्रिया लडाई मां भुमी का नहीं भजुए, मात्र सरकार्णी सेना ने तालीम अने सलहाज आपशे. तबी भी क्षेत्र माथा एला एक नवा अभ्यास अनुसार, आर्टिफिशल इंटेलिजेंस, एक डॉक्टर जिटली चोक्साई साथे ब्रेस कैंसर नू निदान करी शके छे, गूगल हेल्थ एंड इंपेर्याल कॉलेज लंडने एक मशीन लर्निंग कंप्यूटर सिस्टम ने एकसरे समझवानी तालीमापी, अने ते एक डॉक्टर करता पण वधार सचोट रिते निरिक्षन करी शके छे ते साबीत थाईू. आ प्रयोग पर काम कारना राशन शुदको कहे छे के तेना थी निदान जड़पी अने वधू चौक्कस बनी शक्षे. मेमोग्राम ने समझवानू काम घणाज निश्रान डॉक्टर नो ध्वारा थतू कुशल तानू काम छे. बे रेडियोलोजिस्ट महिला ना एक्सरे नू विशलेशन करे छे. पढ़वे आ काम गुगल हेल्थ द्वारा तैयार थायेलू आर्टिफिशल इंटेलिजन्स धरावतू मशिन लर्निंग कॉम्पीटर पन करी शके छे. ब्रेस्ट कैंसर ना निदान पर काम करी रहला एक रेडियोलोजिस्ट नी सर्खामनी या कॉम्पीटर वधारे सचोट रही हूँ. जहां एक स्वस्थ मेमोग्राम ने भूल्थी कैंसर ग्रस्थ गणावी देवाये होतो, तेमा एयाईये 1.2 टका सकारात्मक चिन्हों ने खोटा साबित करिया। जहरके बीजा कैंसर मां कैंसर ना निदान माचुक रही गई हती, पण एयाईये 2.7 टका चिन्हों द्वारा कैंसर होआनों निदान कर्यों। अब यस दर्शा वेचे के बविश्यमा यह उपन बने के स्क्रीनिंग प्रोग्राम ने वधू सचोट अने वधू कारेक्षम बनावी शकाए, जिन्हों अर्थ एक के परिणामों नी राज हो और नी ओची चिन्ता अने वधारे सारा परिणाम। हेलेन एडवर्ड्स पंदर वर्ष्थी ब्रेस्ट कैंसर थी मुक्त छे। त्यों गूगल हेल्थ ने अनामी हेल्थ डाटा माटे प्रवेश्णों अधिकार आपनारी पैनल मां दर्दियोंना प्रतिनी दियाता। पहला मने चिन्ता हाती के गूगल आबधी माहीती नू शूकर छे। पाण पच्छी मने थहू के लामबा गाडे तो आना थी महिलाओनेच फाइदो थशे। जमने कैंसर न थी तेमने वारमवार तपास नी चिन्ता नहीं रहे। निदान पर डॉक्टर नो निलने आखरी हशे। पन कैंसर ना निदान मां एयाईनी भूमिका वर्षे ते बाद नकी छे। संस्कृती परंपरा अनर रसोईने जिवनत राखता मुंबईना होमकुक। रुकाईशों वदू एक विराम माटे मलिये थोडी जवारमा। विरामबात फ़री एक वार स्वागत आपनू आप जोई रहाचो BBC समाचार होंचु कल्पना शा। वश्विक फैशन इंडस्ट्री वार्षिक 1.2 बिलियन टन कार्बन उत्सर जीत करे छे जे वार्षिक तमाम आंतर रास्ट्रीय उडानोंने दरियाई वहाण वटाना कुल उत्सर जन करता पन वधारे छे। कई रीते एक महा काई ग्राहक लक्षे उद्योग बदलाव लावी शके शुब ये चाणने बदले विनी मैं तेमा मदद करे शके खरा जो ये आंगे एहवाल। विनी मैं आवी रहना दाइका साथे फरीच चलाणमा छे। लोको ए कपड़ा जे तेमने गमता ना होई के पहरता ना होई तेने लावे छे आने बदलावा तेमने गमती वस्तूलाई जाई शुब जेट आने लिउसी ए कपड़ाना विनी मैं नो बिजनेस लोन हुट शरू करें के मॉडलिंग इंडस्ट्री मा काम करवा दर्म्यान रोजे रोज कपड़ाना ढगला जोईने ते ओ चकित थे गया हाता। जोके उत्पादित थातु दरेक कपडू परियावरण परासर करेचे। जीनसने एक जोडी नेदलाईलो एक जोडी उत्पादित करवा माटे 10-1000 लिटर पाणी नी जरूर पड़ेचे। तमारा जिन्जिक फेशन ना मुद्देग संसदी अभ्यान चलावेचे। तेमनु मानवू छे क्या आपड़ी टेव मां मोटा बदलावनी जरूर छे। आपने वधूने वधू कपडा खरीदवाना विचार उपर पोण विराम मुखू जोई ये। शुँ तमने खरे-खरेनी जरूँ छे। शुँ तमे एने ओच्छा मां ओच्छू 30 वार पहरवाना छो। आमे च्छौ मोटा रिटेलर्स नो इंटर्व्यू माटे संपर्क करयो पन कोई उपलब्द ना हदू। टकाव पड़ना नो मतलब छे कुद्रती स्त्रोतों पर आपड़ी असर घटारवा उतपादन अने खरीदी घटारवी। परन्तु जेमने वेचान करवू छे एवा दंधादारी एकमो माटे एनो मतलब छे ओचो नफो अने दंधा माटे एक मोटो पड़कार। अने हवे फेशन बाद वात भोजन नी। आ स्वादिस्ट भोजन जो इने जमवाना समय आपना पन मौमा पानी आवीज गायो हशे। पन आ छे विसराती जती प्रादेशिक एवी वानगियों जैने बचावा माटे मुंबई मा एक नवो प्रयोक शरू थायो छे। अलग अलग प्रकार नी प्रदेश नी पारंपरीक वानगियों बनावता होम शेफ। लोकोंने भारतिय भोजन नो स्वाद चखाड़े चे एटलूद नहीं आ वानगियोंने भूलाती पन अटकावे चे। होम शेफ भोजन मा प्रामाणिक तलावे चे ते अलग अज़ोई चे। घर मा बनती परंपरागत पानगियों हवे भुलाई रही चे। कारण की लोकों पासे हवे समय च नथी। इटली तेने बचावी राखवी एक मुद्दो बनी गवो चे। भारत विवित ताथी भरेलो देश चे। अने आ विवित ताओ एटली विभिन्द चे के लोकों समझी पन न शके। दर एक जिलानी वानगी गणों तूपन 700 दी वधारेवानगी उमर्शे। विचारों केटलू बदू भोजन चे। अथेंटिकोक लोकोंने भोजन्ना माध्यम थी जोड़तू एक ओनलाइन मार्केट छे। अमारू मिशन लोकोंने स्थानीको द्वारा बनावेली भारतनी स्वादेश्ट अने विविद रसोईनों स्वाद चखाडवानू छे। तामिलनाडू नी रसोई घणी या लगछे। इमां त्रोन स्टार्टर्स होई शे। सुन्डल, भजिया आने परूपुवडा। मने लोकोंने मड़ू अने रसोई बनावी गमे शे। इटले आ काम मारा माटे घणू सारू शे। अत्यारे जे पार्सी रसोई छे तेना मूल कोई एक जग्याए न थी। ते पर्सी आन छे भारती अचे आने तेमा थोडो ब्रिटिश स्वाद पन छे। मित्र होई के कोई समुदाई होई। ते बद्धाने ज भोजन जोडे छे। आने लोकोंने मारा हातनी रसोई भावे छे। जेना थी मने प्रोच साहन मड़े छे। बंगाली रसोई तेमा वपराता मसालाओने कारणे आवता गूड स्वाद माटे वखनाए चे। मारा माटे भोजन इटले यादो। आ रसोईने जीवन्त राखेने। हुमारा दादी अने तेमनी परंपराओने जीवन्त राखुछू। तोशूं वईश्वी करणने लिदे भारतीय रसोई भुलाई जाशे। तो जवाब चे हाँ, थोड़ा गणा आउशे। चोके मने लागे चे के तेनों उक्येल घणों सराड चे। लोको ने आ रसोई विशे ख्याल होई ने तेने मानी शके। सिंगापोर ना एक एवा फोटो स्टूडियो नी वाद करिये जे लगने करवा इच्छुक युवको होई छे तेना फोटा पाड़ी तेनी भावी पत्नीने आकर्श्वा माटे मदद करें चे एहीं स्थडांतर करी ने आवेला कामदारों ना बायोडिटा ने चमकावा लिट तिमने सुंदर फोटा लेवानु काम थाएचे सिंगापोर ना अस्टूडियो माँ पहला तो लगना इच्छोक युवक सारा कप्रा पसंद करेचे पसी तेहों योग ये बैकड्रोप पसंद करेचे पसी फोटो पाड़ी ने यूगतीना परिवार ने मोकलाईचे मोटा भागना यूवको भारत अने बांगलादेशना छे जियां अरेंज मेरेज नूँ हजूपन चलन छे तेहों ओछा पगारे मजूरी काम करता होईचे अने आ फोटो तेमना माटे योगिय यूती शोद्वामा मदद रूप थाएचे स्टूडियो चलावता सजीव अने सीजा दक्षिन भारतिय वंचना छे अने तेमना अरेंज मेरेज छे शरुआत्मा हुमारा अरेंज मेरेज थी खुश नो हती हावें खरेकर खुश श्यू कारण के हुँ यूवकों ने तेमनी मन पसंद कन्या मेडवामा मदद करी शकुछू सजीव अने सीजा नो सफर तानो दर आगामी अनेक लगनो नी सफर ता पर आथारीच छे उत्तर प्रदेश मा विकास ना दावाओ केटला साचा आज सवाल उठावेचे आज शुन्य निश्राही हवे बात आवतिकालनी करिए नाइजीरियानी राजदानी अबू जहमा मनगम तो घर बनावा माटे 20 वर्ष असुदी प्रायत नकरनार एक व्यक्तिए धीरत साथे हाथ दरेला प्रायास पर जोई शुकास हैवाल आवतिकालनी रात्रे आट कल्ला के बीबीसी समाचार माँ बीबीसी समाचार माँ आज माटे बसाथ लूज रजाप शो नमस्कार